सोशल मीडिया का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि सेलिब्रिटीज़ जो है अपने Fans से डायरेक्ट जुड़ सकते हैं और उनके Fans उनके बारे में जो कुछ भी जानना चाहते हैं या वो अपने Fans को जो कुछ भी मैसेज देना चाहते हैं वो डायरेक्ट अपने Fans को पहुंचा सकते हैं, किसी मीडिएटर की ज़रूरत नहीं होती है। सोशल मीडिया के फ़ायदे तो बहुत है, लेकिन इसका नुकसान भी है। कई बार सेलिब्रिटीज़ को ट्रोल किया जाता है और ये सेलिब्रिटीज़ ज़रूरी नहीं है कि नए सेलिब्रिटीज़ हो या यंग एक्टर्स हो, बल्कि इंडस्ट्री के सीनियर एक्टर्स भी होते हैं जिन्हें कई बार ट्रोल कर दिया जाता है। रिसेंटली Kajol को ट्रोल कर दिया गया। Kajol ने अपनी एक वीडियो डाली जिसमें वो एप्पल को काट रही है और जिस तरह से वो एप्पल काट रही है वो तरीका लोगों को पसंद नहीं आया, इसीलिए सोशल मीडिया पर लोगों ने अपनी favourite actress DDLJ fame Kajol को खरी खरी सुना दी। एक्चुअली Kajol ने एक वीडियो डाला है जिसमें वो नाइफ से एप्पल काट रही है। वैसे एप्पल तो नाइफ से ही काटा जाता है, लेकिन Kajol की जो स्टाइल है उस एप्पल को काटने की, वो वही स्टाइल है जो अक्सर हम मोबाइल में एक गेम खेलते हैं, फ्रूट निंजा स्टाइल। उस स्टाइल में Kajol ने एप्पल को उछाला और चाकू मारा एप्पल पर, जिससे उनका निशाना सही भी लगा और एप्पल में से एक टुकड़ा नीचे भी गिरा चाकू से कटकर। जहां Kajol बहुत खुश हुई कि उनका निशाना सही लगा, वहीं लोगों ने कह दिया कि बाहर लोगों के पास खाने के पैसे नहीं हैं और तुम इस तरीके से खाने को वेस्ट कर रही हो, अपने प्रिविलेज को इस तरीके से शो ऑफ मत करो। तो एक यूज़र ने कहा ये तो वेस्टेज ऑफ फूड है। दूसरा यूज़र पूछता है कि मैम आपको ये करने में मज़ा क्या आया ये बताओ। एक और यूज़र लिखता है कि फूड आइटम्स को इस तरीके से वेस्ट मत करो, बाहर बहुत सारे लोग हैं जो भूख से मर रहे हैं, इस तरह की पोस्ट प्लीज़ मत पोस्ट कीजिए। तो कुछ यूज़र्स ने Kajol के इस एक्ट को उनकी फिल्म गुप्त से कंपेयर किया है जिसमें उनका ग्रे रोल था, और लोगों ने कहा कि मैम आपने फिर से गुप्त देख ली क्या। किसी ने कहा अन्न का अपमान मत करो, तो किसी ने कहा कि आप इतनी समझदार एक्ट्रेस हैं, इतनी सीनियर है, आपसे ये उम्मीद नहीं की जा सकती है। और जहाँ तक Kajol की बात है तो उनकी इंडस्ट्री में इमेज है कि Kajol के पास भले ही कितना ही पैसा क्यों ना हो, उन्होंने कभी भी अपने पैसे को फ्लॉन्ट नहीं किया। Kajol ने खुद अपने इंटरव्यू में बताया कि जहां बॉलीवुड इंडस्ट्री में इवेंट्स या इंटरव्यूज़ के लिए सेलिब्रिटीज़ महंगे महंगे डिज़ाइनर के कपड़े पहनते हैं, वहीं Kajol आज भी सांता क्रूज मार्केट जाकर अपने लिए कपड़े खरीदना पसंद करती है, बजाय कि इन फैशन डिज़ाइनर्स को रुपए देने के। Kajol समझती है कि उन्हीं पैसों को आप सेव करो तो वो आपके बुरे समय के लिए काम आएंगे। तो जब इस तरह से सोचने वाली एक्ट्रेस की ऐसी पिक्चर आती है तो लोग हैरान हो जाते हैं। हालांकि Kajol फन लविंग भी बहुत है, तो उन्होंने ये जो वीडियो डाला है ये सिर्फ फन के लिए डाला है, लेकिन हर बात का एक अलग एंगल होता है और जब आप पब्लिक आई में होते हैं तो लोग हर तरह से सोचते हैं और लोगों की यही प्रतिक्रिया उन्होंने Kajol की इस पोस्ट पर शेयर की है।
One, two, three.